हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल pharmacy knowledge में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक posology के बारे में। सबसे पहले जानेंगे posology है क्या। Posology मेनली दो ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड हुआ है। First word is posos which means how much and second word is logos which means science. अब हम बात करेंगे इसके डेफिनेशन की। It is a branch of medical science which deals with doses. It means ये medical science का वो ब्रांच है जो किसी भी मेडिसिन के डोजेस के बारे में बताता है। इसके और भी डेफिनेशन है। कोई भी ड्रग हम कितने अमाउंट में एडमिनिस्टर्ड कर रहे हैं ताकि वो अपना थेरापेटिक वैल्यू शो करे और वो पेशेंट के ट्रीटमेंट में काम आए, इसके बारे में बताने वाले ब्रांच को हम posology कहते हैं। आप सभी जानते हैं, अगर कोई पेशेंट ट्रीटमेंट के लिए किसी डॉक्टर के पास जाता है तो वो डॉक्टर उसे कुछ ना कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है। वो मेडिसिन डोजेज के फॉर्म में होता है। It means आपको कुछ ना कुछ क्वांटिटी ऑफ मेडिसिन एडमिनिस्टर्ड करना होता है जिससे कि ट्रीटमेंट में हेल्प हो सके। अब हम बात करते हैं डोज और डोजेज के बीच में डिफरेंस की। डोज एक सिंपल अमाउंट है ड्रग का जो कि हम एक टाइम में एडमिनिस्टर्ड करते हैं ताकि पेशेंट का ट्रीटमेंट हो सके। Dose is a simply an amount of drug which administered at a specific time. It means एक ही टाइम में कितना मेडिसिन हम एडमिनिस्टर्ड करते हैं उसे डोज कहा जाता है। जैसे कि पैरासीटामोल का कोई भी टैबलेट वो एक अमाउंट होना चाहिए, या तो 200 mg या 400 mg या 600 mg। अगर हम एक टाइम में उसे एडमिनिस्टर्ड कर रहे हैं तो उसे पैरासीटामोल टैबलेट का एक डोज कहा जाएगा। अब हम बात करते हैं डोजेज की। डोज के फ्रीक्वेंसी को डोजेज कहा जाता है। अगर आप किसी भी डोज को 24 आवर के अंदर कितने टाइम एडमिनिस्टर्ड कर रहे हैं, क्या फ्रीक्वेंसी है उसकी, तो उसे डोजेज कहा जाएगा। जैसे कि अगर आप पैरासीटामोल की टैबलेट 600 mg के क्वांटिटी को 3 टाइम्स 24 आवर के अंदर एडमिनिस्टर्ड करते हैं तो उसे डोजेज ऑफ पैरासीटामोल कहा जाएगा। अब हम बात करेंगे डिफरेंट डिफरेंट फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग डोज को मेनली दो भागों में डिवाइड किया जाता है, minimum dose and maximum dose. Minimum dose उसे कहते हैं जो कि एक डिजायर्ड थेरेपेटिक वैल्यू शो करे ताकि पेशेंट को ट्रीटमेंट में काम आ सके कि आपको इतना ड्रग लेना ही लेना है, एक फिक्स्ड अमाउंट ड्रग लेना ही लेना है ताकि वो पेशेंट के ट्रीटमेंट में काम आ सके। जैसे आप पैरासीटामोल की मिनिमम 200 mg tablet आपको लेना ही लेना है, ये पैरासीटामोल का मिनिमम डोज कहा जाएगा। अब हम बात करेंगे मैक्सिमम डोज की। मैक्सिमम डोज उसे कहते हैं जब मिनिमम डोज अपना थेरेपेटिक वैल्यू शो करना कम कर दे, तो उस कंडीशन में हम पेशेंट को कुछ लार्ज क्वांटिटी में वही ड्रग देते हैं जो कि पेशेंट पे कोई भी एडवर्स इफेक्ट ना दिखाए या कोई हार्मफुल इफेक्ट ना शो करे, तो उस डोज को हम मैक्सिमम डोज कहते हैं। लेकिन अगर आप मैक्सिमम डोज से भी ज़्यादा किसी को कोई ड्रग एडमिनिस्टर्ड करते हैं तो वो अपना थेरेपेटिक वैल्यू ना शो करके पेशेंट पे adverse reaction as like skin rashes, nausea, vomiting, gastrointestinal tract disturbance show करने लगेगा। अब हम बात करेंगे मिनिमम डोज और मैक्सिमम डोज के कुछ एग्जांपल्स की। जैसे एम्पीसिलिन का मिनिमम डोज एक ग्राम है कि एक ग्राम डोज आपको लेना ही लेना है और इसके मैक्सिमम डोज सिक्स ग्राम है। जैसे फ्रूसेमाइड एक लूप डायूरेटिक्स है, इसका मिनिमम डोज फोर्टी एम जी है और इसका मैक्सिमम डोज 120 एम जी। अगर आप इससे ज़्यादा लेते हैं तो कुछ एडवर्स इफेक्ट पेशेंट पे शो होने लगेगा। अब हम बात करेंगे, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो डोजेज को इन्फ्लुएंस करते हैं, बढ़ाते हैं या इफेक्ट डोज के इफेक्ट को कम करते हैं, जैसे कि age, weight, sex, time of administration, presence of disease, environmental factor, emotional factor, यही सब बहुत सारे फैक्टर अफेक्टिंग डोज हैं। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। थैंक यू दोस्तों।